Hello guys, welcome back to our channel again. आज हम आपको एक ऐसे नए businessidea के बारे में बताने जा रहे हैं जिसके ज़रिए आप इजीली मंथ के 5 से 6 लाख रुपए आराम से कमा सकते हैं। तो जैसा कि गाइस आप लोग देख रहे हैं, आपके सामने रखा हुआ है एक settopbox. तो मैं इसी settopbox को बनाने का एक आइडिया आपको देने जा रहा हूँ, जिसको बना के मार्केट में बेच के आप इजीली महीने के 5 से 6 लाख रुपए कमा सकते हैं। सेटअप गाइस, DTH को कंप्लीट तैयार करने के लिए हमें 5-6 चीज़ों की ज़रूरत होती है। जैसे कि आप देख रहे हैं, ये है DTH का कैबिनेट। मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ। इसके अंदर कुछ नहीं है। ये हमें कैबिनेट चाहिए होगा और ये एक पावर सप्लाई होती है जिसके थ्रू करंट जाता है मेन vediocard में। ये है आपका मेन vediocard और ये है पैनल। ये सेंसर पैनल होता है जिस पे हमारा DTH का रिमोट काम करता है। इसको DTH settopbox के फ्रंट पे लगाया जाएगा। और एक ही main power cord, 3 RCA lead चाहिए इसके लिए, और एक ये DTH का रिमोट। तो पहले मैं आपको असेंबल करके दिखाता हूँ, उसके बाद मैं आपको कॉस्टिंग के बारे में भी बता दूँगा कि इसकी क्या कॉस्टिंग होती है, कहाँ से मिलेगा, कहाँ से सस्ता मिलेगा, कहाँ से महंगा मिलेगा। सो वीडियो में बने रहिए। सो गाइस, मैं इसका ऊपर का कैप निकाल के अलग कर देता हूँ क्योंकि इसमें हमें कोई कनेक्शन नहीं करना होता। सो इसको मैं अलग साइड में रख देता हूँ। मेन हमें कनेक्शन इसमें करना होता है। ये आप होल देख रहे हैं चारों। हम vediocard को यहाँ प्लेस करेंगे और इस मेन कार्ड को हम यहाँ स्क्रू से टाइट कर देंगे, जस्ट लाइक this. हमें सिर्फ 2 स्क्रू लगाने हैं इस मेन कार्ड में, जिसके थ्रू हमारे टीवी पे चैनल ब्रॉडकास्ट होता है। और इसको स्क्रू ड्राइवर से टाइटली कस देंगे। This is video card. इसको हम मेन vediocard बोलते हैं। इसमें हमें कोई ज़्यादा कनेक्शन नहीं करना होता, इसलिए हम लोग इसे पहले कस देते हैं। सेकेंडली हमारे पास आती है, इसको बोलते हैं DTH की पावर सप्लाई, जो हमारे मेन वोल्टेज 240 वोल्ट को करंट को कम करके इस vediocard में सप्लाई देता है। सो हमें इसमें कनेक्शन करना पड़ेगा। यहाँ पे 2 सोल्डिंग आयरन से अटैच करनी पड़ेगी मेन लीड। तो मैं सोल्डिंग आयरन को गर्म करने के लिए लगा देता हूँ। आप वीडियो पे बने रहिए। I will back in 1 minute. So guys, जैसे कि आप देख रहे हैं, मैंने इस सोल्डिंग आयरन को गर्म करने के लिए लगा दिया है। तो इसको सोल्डर करने के लिए हमें 3 चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। ये सोल्डरिंग पेस्ट है, ये सोल्डरिंग वायर और ये सोल्डरिंग आयरन।
जिसके थ्रू हम इस मेन पावर कॉर्ड को इस सप्लाई में यहाँ इस सप्लाई से जोड़ेंगे। सो मैं गर्म होने का वेट करते हैं, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। सो गाइस, हमारा सोल्डरिंग आयरन गर्म हो गया है, जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें से धुआं आ रहा है। तो सोल्डरिंग करने के लिए हमें अपनी मेन पावर केबल को पहले इस हीट पेस्ट में डिप करना है और थोड़ा सा सोल्डरिंग आयरन से सोल्डर लेना है, लाइक this, ऐसे। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे दो ये कनेक्टर हैं पावर कॉर्ड को जोड़ने के लिए। ओके, ठीक इन दो कॉर्ड के पीछे हमें यहाँ पे कनेक्शन करना है। तो हम इसको ऐसे घुमा देंगे ताकि सोल्डरिंग करने में इजी हो। ओके, तो पहली तार मैं इसको पीछे कर देता हूँ। पहली तार हमें यहाँ रखनी है और ऐसे इसको आयरन कर दें, सोल्डरिंग कर देना है। सूख गया। नेक्स्ट टाइम दूसरा टाका, फिर से इसको ऐसे सोल्डर को लिया, यहाँ तार को टच किया मेन कनेक्शन में और ऐसे चिपका दिया। बहुत सिंपल है, कोई बहुत बड़ी टेक्निक की ज़रूरत नहीं है। Just like this, understood? Okay, तो अभी हमारा सोल्डरिंग का काम पूरा हो गया है। तो मैं सोल्डरिंग आयरन और इसको हटा देता हूँ, फिर आपको बताता हूँ कैसे कनेक्शन करना है। सो गाइज़, हमने सोल्डरिंग कर दिया है। उसके बाद हम इस मेन लीड को यहाँ पीछे फिक्स कर देंगे ताकि खींचने पे जो हमने सोल्डरिंग किया है वो टूटे ना। थोड़ा सा टाइट ही रहता है, ऐसे दब जाएगा तो हम इसको अगर कोई बाहर से खींचता है तो हमारा ये टांका नहीं निकलेगा। ओके, अब हम इस को कनेक्शन करेंगे। यहाँ पे हमें बोर्ड को फिक्स कर देना है और दो स्क्रू से हमें इसको टाइट कर देना है। Like this.
सो यहाँ हमने दो स्क्रूज को टाइट कर दिया है। ओके, तो मैं अब इसको क्लोज़ करने से पहले आपको कॉस्टिंग एक बारी बता देता हूँ कि किसकी कॉस्ट क्या पड़ती है, कि आपको भी आइडिया लग जाए ये हमारा settopbox कितने में तैयार हो जाएगा। सो गाइस, ये हमारे जो कैबिनेट है, इस कैबिनेट की कॉस्ट हमें पड़ती है 75 to 80 rupees, जिसके साथ हमें ये रिमोट का पैनल साथ में मिलता है। ओके, जिसको हम ऐसे यहाँ फिक्स कर देते हैं, जस्ट लाइक this. इसको कोई टाइटन करने की या कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। सॉरी, यहाँ नीचे फिक्स कर देते हैं, जस्ट लाइक this. ये हमें 75 रुपीज़ के कैबिनेट के साथ मिलता है ये पैनल, जिसमें बटन्स होते हैं ऑन ऑफ करने के लिए, channel forward channel backward off करने के लिए हमें कैबिनेट के साथ मिलता है, जिसकी कॉस्ट है 75 रुपीज़। और ये हमारा मेन कार्ड है, जो मेन vediocard है। इस टाइम पे मार्केट में इसकी कॉस्ट है 190 से 200 के अराउंड, और ये कॉस्ट हमेशा अप एंड डाउन होती रहती है सप्लाई के अकॉर्डिंग। और दूसरी ये हमारी है पावर सप्लाई, जिसकी कॉस्ट होती है अराउंड 55 to 60 rupees. और ये हमारी मेन पावर कॉर्ड है, जिसकी कॉस्ट है, ये बढ़िया कॉर्ड है कॉपर की, जिसकी कॉस्ट है 18 रुपीज़। अगर आपको हल्की कॉर्ड लगानी है तो आपको हल्की तार भी मार्केट में इजीली मिल जाएगी 12 रुपये से 13 रुपये के बीच में। सो हमें क्वालिटी पे बढ़िया ध्यान देना है, तो हमें हल्की सामान नहीं लगाना है, बढ़िया लीड लगानी है। और settopbox के साथ हमें कस्टमर को ये 3 pin power lead, 3 pin VGA lead देनी होती है। ये प्योर कॉपर की लीड है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। इसकी कॉस्ट होती है अराउंड 25 to 20 rupees. और इसके साथ हमें एक ये रिमोट देना होता है, जिसकी कॉस्ट है 22 रुपीज़। और जैसा कि हमने एक आपको बॉक्स भी लेना होगा इसकी पैकिंग के लिए। अगर आप बॉक्स बनवाएंगे तो मैक्सिमम टू मैक्सिमम कॉस्ट इसका आपको आता है 9 रुपये से 10 रुपये के बीच में। ये हमारा बॉक्स है, ये हमारा अपना ब्रांड है दीप विजन, जैसा कि आप देखा है। और ये इस पे भी प्रिंट हमने करवा रखा है, ये हमारा खुद का प्रिंट है। अगर इसको आपको शॉप करना हो, लेना हो, तो मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। आप फ्लिपकार्ट से या किसी भी अन्य साइट से इसको इजीली ऑर्डर कर सकते हैं। सो गाइज़, मैं एक बार इसको आपको इसकी कॉस्टिंग के बारे में बता दूं। सो this cabinet की कॉस्ट पड़ेगी इस कैबिनेट की कॉस्ट आपको पड़ जाएगी 75 रुपीज़। 190 रुपीज़ का ये आपको कार्ड मिल जाएगा। 55 रुपीज़ का ये आपको पावर सप्लाई मिल जाएगी। 24 रुपीज़ का रिमोट मिल जाएगा। 25 रुपीज़ की ये 3 RCA lead मिल जाएगी। 9 रुपीज़ का आपको ये बॉक्स मिल जाएगा। एंड लास्ट ये आपकी पावर कॉर्ड 14 रुपीज़ की ये आपको पावर कॉर्ड मिल जाएगी। सो 392 रुपीज़ का ये टोटल कॉस्ट आपका हो जाएगा, जिसको मार्केट में आप 450 से लेके 500 रुपीज़ के बीच में बहुत इजीली बेच सकते हैं। सो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि महीने में 5 से 6 लाख आप इस काम से कमा सकते हैं। तो अगर मान के चलिए आप 392 में तैयार करके उसको 450 या 500 में बेचें, मिनिमम मार्जिन आप 50 रुपीज़ ही रखें। अगर मंथ का आप 1000 पीस अगर सेल करते हैं तो 5 लाख रुपीज़ आपका ईज़िली कमीशन अर्न हो जाएगा, आपका प्रॉफिट हो जाएगा। और अगर उससे ज़्यादा आप सेल करेंगे तो वो आपका प्रॉफिट प्लस हो जाएगा। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि 50 रुपीज़ ही मार्जिन मिलता है, इसमें आपको 100 रुपीज़, कभी-कभी 120 रुपीज़ सप्लायर के हिसाब से रेट थोड़ा एडजस्ट करना पड़ता है, लेकिन मिनिमम 50 रुपीज़ ये तो आपको मिलेगा ही मिलेगा। सो अब एट लास्ट मैं आपको इसका कनेक्शन करके दिखा देता हूँ। ये हमारी पावर सप्लाई की लीड है, जहाँ से सप्लाई से हमारे vediocard में करंट आता है। तो इसको कुछ इस तरह हम इस पिन को आप देख रहे हैं, जहाँ ये दो लॉक आपको नज़र आ रहा है, उस लॉक को ऐसे पीछे की तरफ करके इसमें आपको कनेक्ट कर देना है vediocard के साथ, जस्ट लाइक this. और ये पैनल को देखिए, रिमोट सेंसर जिसमें और बटन होते हैं, ये पैनल की वायर है जिसको एज स्ट्रेट ऐसे आपको पहले सीधा करना है। ये सीधी तार को ऐसे टर्न करके इसको इस ब्लैक वाले जैक में घुसा देना है, जस्ट लाइक this, ठीक है। और ये हमने फिट कर लिया है। इसको हम ऐसे मोड़ देंगे ताकि हमें बॉक्स को टाइट करने में कोई इशू ना आए, कोई प्रॉब्लम ना आए। अब मैं आपको इसको चालू करके दिखाता हूँ। कोई बहुत बड़ा वो टेक्निकल काम नहीं है, कोई भी आदमी इसको ईज़िली कर सकता है। बस आपको रॉ मटेरियल परचेस करना है और अपने पास असेंबल करके मार्केट में बेचना है। ये इसको मैं पावर कॉर्ड को कनेक्ट करता हूँ। सो गाइस, जैसे आप लोग देख पा रहे हैं कि ये ऑन हो चुका है।
और हमने कनेक्शन हमारा अच्छे से हो गया और ये चैनल बैकवर्ड फॉरवर्ड काम कर रहा है और ये ऑफ हो गया। Everything is working properly. अब हमने ऑन कर दिया इसको। अब मैं पावर कॉर्ड को डिसकनेक्ट करता हूँ और इसको कसते हैं हम। सो गाइस, अब मैं इसको कैबिनेट को फिक्स करता हूँ, टाइट करके आपको दिखाता हूँ इसको कैसे करना है। तो दोबारा आपको इसको ऑन करके दिखाता हूँ। ऑन हो गया है, all the buttons are working properly. इसको ऑफ कर देते हैं। तो जैसा कि आपको पता है ये एक फ्री DTH है, free to air digital video broadcasting device, जिसके थ्रू हम only free channels, non paid channels free of cost देख सकते हैं अपने टेलीविज़न पे, जिसका आपको मंथली कुछ पे नहीं करना पड़ेगा। इसको हम free to air setup box बोलते हैं। मैं पावर को डिस्कनेक्ट कर देता हूँ और इस वायर को ऐसे फोल्ड करके इस बॉक्स में हमको मैं डाल दूँगा। इस लाइक this, इस बॉक्स में डाल दिया ऐसे। इस लीड को हम टाइट कर देंगे प्रॉपरली उससे। ये मैं थोड़ा ऐसे दिखा दूँ। फिर इसके ऊपर हमें ये 3 RC LED इसमें डाल देनी है, it's like this. और ये रिमोट डाल देना है, इसको बंद कर देना है। और ये हमारा free to air setup box set complete हो गया। तो जैसा कि आपने देखा, इसको 5 मिनट लगा हमें एक रिसीवर को करने में। अगर हम फास्टली इसको करेंगे लाइन बाय लाइन तो एक आदमी लगभग लगभग पूरे दिन में 100 पीस ईज़िली तैयार कर देगा। ये दीप विज़न हमारा ब्रांड है। अगर आप इसको परचेज़ करना चाहें तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से परचेज़ करते हैं। और कोई जानकारी चाहिए हो या कोई सामान चाहिए हो किसी भी चीज़ से रिलेटेड, तो आप मुझे नीचे कमेंट करें। Thank you guys, मिलते हैं अगले वीडियो में।